Hello student, Kalyani IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं lakhan दायमा, आपको एमपी जीके पढ़ा रहा हूं। एमपी जीके एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपके MPPSC प्रीलिम्स और MPPSC मेंस में इससे सर्वाधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश में लोक चित्रकला। लोक चित्रकला का एक ऐसा टॉपिक है फ्रेंड्स जो हमारी MPPSC में बहुत ज़्यादा इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, इसमें मध्य प्रदेश में अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग चित्रकारी की जाती है, अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग चित्र बनाए जाते हैं, तो उसी को हम चित्रकला कहते हैं। मध्य प्रदेश में विभिन्न अवसरों पर विभिन्न प्रकार के चित्र बनाए जाते हैं, विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग चित्र बनाए जाते हैं। तो इसमें देखिए, हमारे मध्य प्रदेश में बघेलखंड में, तो बघेलखंड में कौन कौन से चित्र बनाए जाते हैं, तो इसमें कोहबर, तिलंगा, छठी चित्र और नेवरानुमे, ये ऐसे चित्र यहाँ पर बनाए जाते हैं, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर दूसरा आता है बुंदेलखंड में, तो बुंदेलखंड में नवरता, मोर मुरैला, मोरते और सुरेती, ये ऐसे चित्र बनाए जाते हैं फ्रेंड्स, इसको याद रखना आप लोग। फिर इसके बाद मालवा में, मालवा में मांडना, चित्रावण, सांजाफूली और रंगोली, इस प्रकार के चित्र यहाँ पर बनाए जाते हैं। फिर इसके बाद में निमाड़ में, निमाड़ में थापा, जिरोती, ईरत, पगलिया, खोपड़ी पूजन और उसके बाद में कंचाली भरना, ये इस प्रकार के चित्र यहाँ पर बनाए जाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बघेलखंड के लोक चित्र। तो बघेलखंड के चित्र में सबसे पहला आता है कोहबर। कोहबर एग्जाम में आपसे पूछा जा चुका है कि बताइए कोहबर लोक चित्रकला किस क्षेत्र की है मध्य प्रदेश में, तो ये ध्यान रखना बघेलखंड में बनाया जाता है। इसके बाद में किस अवसर पर यह चित्र बनाया जाता है फ्रेंड्स, तो इसको ध्यान रखना, ये हमारे मध्य प्रदेश में विवाह के अवसर पर बनाया जाता है। तो वर वधु की बुआ होती है या मामी होती है, ये इस चित्र को बनाती है, इसको ध्यान रखना आप। तो यहाँ पर देखिए, इसमें ये चित्र आपको दिखाई जा रहा है, तो ये चित्र किसका फ्रेंड्स, तो ये कोहबर का चित्र है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि कोहबर मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र की चित्रकला है, तो इसको याद रखना बघेलखंड का है, ठीक है। और किस अवसर पर बनाया जाता है, तो विवाह के अवसर पर बनाया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। दूसरा आता है तिलंगा। तिलंगा ये कहाँ की लोक चित्रकला है, तो बघेलखंड का है। इसके बाद में ये किससे बनाया जाता है, तो इसमें ध्यान रखना आप, कोयला और जो तिल का तेल होता है उनको दोनों को मिलाकर यह चित्र बनाया जाता है, जिसे हम तिलंगा कहते हैं। और यह भी कहाँ बनाया जाता है, भित्ति पर। भित्ति मतलब दीवार पर बनाया जाता है। तो जहां पर भी भित्ति शब्द आता है तो उसका अर्थ याद रखना फ्रेंड्स, दीवार होता है। तो दीवारों पर यह चित्र बनाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर अगला आता है छठी चित्र। अब छठी चित्र ये कहाँ की चित्रकला है फ्रेंड्स? तो यह भी बघेलखंड की चित्रकला है, इसको ध्यान रखना आप। और कब बनाया जाता है यह चित्र? तो ये बच्चे के जन्म के अवसर पर यह चित्र बनाया जाता है। तो जब बच्चे का जन्म हो जाता है उसके छठवें दिन इसमें यह चित्र बनाया जाता है। किसका चित्र बनाते हैं? तो इसमें जो छठी माता होती है, छठी माता का चित्र बनाया जाता है। किससे बनाते हैं? गेरू से। तो गेरू एक रंग होता है फ्रेंड्स जिसका उपयोग चित्र बनाने में करते हैं। <clears throat> और कहाँ पर बनाया जाता है? तो यह भी दीवार पर बनाया जाता है। तो ये जो चित्र दिखाया जा रहा है आपको, ये देखिए इस प्रकार का चित्र वो लोग बनाते हैं, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर अगला आ जाता है नेवरा नुमे। तो नेवरा नमे ये कहाँ का चित्र है? ये बघेलखंड की लोक चित्रकला है, इसको याद रखना। इसके बाद फिर कब बनाया जाता है ये? तो भादो माह की नवमी को सुहागिन महिलाएं पारंपरिक भित्ति चित्र बनाकर उसकी पूजा करती हैं, तो इसको ध्यान रखना। तो आप यहाँ पर देखिए जो चित्र आपको दिखाया जा रहा है ये ये इस प्रकार का चित्र बनाया जाता है। कब बनाते हैं ये? भादों की नवमी को। कौन बनाता है इसको? तो जो सुहागिन महिलाएं होती हैं, तो सुहागिन महिलाएं इस चित्र को बनाती हैं, तो इसको ध्यान रखना। और कहाँ पर बनाती है? दीवारों पर बनाती है, जिसको हम भित्ति कहते हैं, इसको ध्यान रखना। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन इससे पूछ सकता है। इसके बाद फिर अगला आ जाता है बुंदेलखंड क्षेत्र। अब बुंदेलखंड क्षेत्र में कहाँ कहाँ पर कौन कौन से चित्र बनाए जाते हैं ये देखिए इसमें। तो बुंगे बुंदेलखंड में देखिए पहला नवराता। अब एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि नवरात्रा नवराता ये कहाँ की लोक चित्रकला है? तो ये बुंदेलखंड की लोक चित्रकला है फ्रेंड्स, इसको याद रखिएगा। और कब बनाया जाता है? तो ये नवरात्रि के शुभ अवसर पर यह चित्र बनाया जाता है। किससे किससे बनाते हैं? तो गेरू और हल्दी को मिलाकर यह चित्र बनाया जाता है। तो कौन बनाता है इसको? तो जो कुंवारी कन्याएं होती हैं उनके द्वारा यह चित्र बनाया जाता है बुंदेलखंड में, इसको याद रखना। इसके बाद फिर अगला आ जाता है मोर मुरैला। तो मोर मुरैला ये कहाँ की लोक चित्रकला है? ये बुंदेलखंड की लोक चित्रकला है फ्रेंड्स। और दीवारों पर इसमें मोर के चित्र बनाए जाते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए इसमें ये जो चित्र आपको दिखाया जा रहा है मोर का, तो इस प्रकार के चित्र वो लोग बनाते हैं। कहाँ पर बनाते हैं? बुंदेलखंड में, इसको याद रखिएगा। इसके बाद फिर अगला आता है मोरते। मोरते ये कहाँ की लोक चित्रकला है? तो यह भी बुंदेलखंड की लोक चित्रकला है फ्रेंड्स, इसको याद रखना। किस अवसर पर बनाया जाता है? तो विवाह के समय दीवारों पर दूल्हा और दुल्हन हल्दी से थापे लगाते हैं, तो इसको याद रखना। तो इसमें आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए कि ये जो चित्रकला है कौन सी, तो उसका नाम ध्यान रखना आपको मोरते। तो पूछा जाएगा कि मोरते कहाँ की लोक चित्रकला है? तो बुंदेलखंड की। इसमें चित्र कैसा बनाया जाता है? तो विवाह के अवसर पर बनाते हैं। और कौन? तो इसमें दूल्हा और दुल्हन के हाथ हल्दी में से किए जाते हैं और वे इसे दीवार पर हाथ के थापे लगाते हैं, जिसे कहा जाता है मोरते, इसको याद रखना। इसके बाद फिर अगला आ जाता है सुरेती।
सुरती यह भी बुंदेलखंड की लोक चित्रकला है, इसको ध्यान रखना फ्रेंड्स। इसके बाद कब बनाया जाता है? तो दिवाली के अवसर पर बनाया जाता है और लक्ष्मी पूजन के समय यह बनाया जाने वाला भित्ति चित्र होता है। तो इसको याद रखना, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए कि जो सुरेती होता है, सुरेती कहाँ की लोक चित्रकला है? तो बुंदेलखंड की है। कब बनाते हैं? तो दिवाली के अवसर पर बनाया जाता है। कहाँ पर बनाते हैं? तो दीवारों पर। तो इस प्रकार से ये चित्र बनाया जाता है, ये देखिए इसमें आप, ठीक है। इसके बाद फिर अगला आता है मालवा का। तो मालवा में कहाँ कहाँ पर कौन कौन से चित्र बनाए जाते हैं, ये इसको आप लोग याद रखिएगा। तो पहला इसमें देखिए मांडना। तो मांडना ये कहाँ पर, मालवा में भी इसका प्रचलन है और निमाड़ में भी इसका प्रचलन है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, दोनों ही क्षेत्र में यह चित्रकला बनाई जाती है। तो कब बनाते हैं इसको? तो दिवाली के समय भूमि पर विभिन्न रंगों के साथ गेरू और पीली मिट्टी की सहायता से आंगन में ये चित्र बनाए जाते हैं और घर में भी बनाए जाते हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मांडना ये किस अवसर पर बनाया जाता है, तो दिवाली के अवसर पर बनाते हैं। किससे किससे बनाते हैं? तो इसको ध्यान रखना फ्रेंड्स, गेरू होता है और पीली मिट्टी होती है, दोनों की सहायता से आंगन में और घरों में ये चित्र बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए इस प्रकार के चित्र बनाते हैं ये लोग, ठीक है। इसके बाद फिर अगला आ जाता है चित्रावण। कहाँ की चित्रकला है ये? तो ये मालवा की चित्रकला है फ्रेंड्स, इसको याद रखना। किस अवसर पर यह चित्र बनाया जाता है? तो विवाह के अवसर पर घर की दीवारों पर गेरू और हल्दी की सहायता से यह चित्र बनाया जाता है। कहाँ पर बनाते हैं? दीवारों पर बनाते हैं। तो ये इस प्रकार के चित्र इसमें बनाते हैं। देखिए आप, ये, ये इस प्रकार से चित्र इसमें बनाए जाते हैं फ्रेंड्स, इसको याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद फिर अगला आ जाता है सांझा फूली। अब ये सांझा फूली यह भी मालवा का लो, मालवा की, मालवा का चित्र है, इसको ध्यान रखना, यह मालवा की चित्रकला है। तो इसको एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है इससे कि बताइए सांझा फूली ये किस क्षेत्र की चित्रकला है, तो ये हमारे मालवा की है। और कब बनाते हैं इसको? तो इसमें कुंवार के महीने में कुंवारी लड़कियां इसको दीवारों पर बनाती हैं, गोबर की चित्रकारी करती है या गोबर से आकृति बनाती है। तो आप यहाँ पर देखिए इसमें ये जो दिखाया जा रहा है आपको, ठीक है, तो इसमें आप देख रहे हैं कि जो दीवार है, दीवार पर इसे गोबर की आकृति बनाती है लड़कियां शाम के समय, और लगभग सोलह दिनों तक ये आकृतियां बनाती है और शाम के समय उसकी पूजा करती है और उसकी आरती भी करती है, गीत भी गाती है लड़कियां, ठीक है। ये सांझा फूली चित्रकला होती है, तो इसका मालवा में अधिक प्रचलन है। इसके बाद फिर अगला आता है रंगोली। रंगोली ये भी हमारे मालवा की प्रसिद्ध चित्रकला है। अब ये किस अवसर पर बनाया जाता है? तो विशेष कोई भी शुभ अवसर होता है या उत्सव होता है, ठीक है, तो इसमें घर की महिलाएं गुलाल या जो सूखे रंग होते हैं उनसे ये चित्रकारी की जाती है या ये रंगोली बनाई जाती है, ठीक है, उसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर अगला आ जाता है निमाड़ क्षेत्र। अब निमाड़ क्षेत्र में कौन कौन सी चित्रकला है ये देखिए इसमें। तो सबसे पहला है थापा। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो थापा चित्रकला है यह मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र की चित्रकला है, तो ये निमाड़ की फ्रेंड्स, इसको याद रखना। और यह चित्र कब बनाया जाता है, तो ये शैली सप्तमी पर गेरू की सहायता से दीवारों पर बनाए जाने वाला चित्र होता है। तो आप देखिए यहाँ पर जो आपको चित्र दिखाया जा रहा है ये इसमें हाथ के थापे लगे हुए हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और दीवारों पर ऐसे हाथ के थापे लगाती है महिलाएं। जो शैली सप्तमी होती है उसको ही शीतला सप्तमी भी कहा जाता है। तो शीतला सप्तमी या शैली सप्तमी के शुभ अवसर पर महिलाएं अपने घरों की दीवार पर ऐसे हाथ के थापे लगाती हैं, तो इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर अगला जाता है ईरत। ईरत ये कहाँ की चित्रकला है, तो निमाड़ की चित्रकला है फ्रेंड्स, इसको याद रखना, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन इससे पूछ सकता है। और ये ईरत चित्र कब बनाया जाता है, तो विवाह के अवसर पर कुलदेवी का भित्ति चित्र बनाया जाता है, ध्यान रखना। तो कुलदेवी का चित्र बनाया जाता है कहाँ पर, ये भित्ति पर या भित्ति चित्र बनाया जाता है, मतलब दीवारों पर कुलदेवी का चित्र बनाते हैं विवाह के अवसर पर, तो इसे कहा जाता है ईरत, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना। अब अलग-अलग जातियों में अलग-अलग कुल देवता, उनकी कुल देवी होती है, तो जिसकी जो कुल देवी होगी उनका वो लोग चित्र बनाते हैं। ये है निमाड़ की चित्रकला। इसके बाद फिर अगला है इसी निमाड़ में जिरोती। तो जिरोती भी कहाँ की लोक चित्रकला है, तो यह भी फ्रेंड्स निमाड़ की ही चित्रकला है, इसको याद रखना। और किस अवसर पर बनाया जाता है ये चित्र, तो सावन महीने में या सावन मास में एक हरियाली अमावस्या आती है, तो हरियाली अमावस्या के शुभ अवसर पर दीवारों पर या भित्ति पर यह चित्र बनाया जाता है, इसलिए इसको भित्ति चित्र कहते हैं। तो दीवारों पर बनाया जाता है कौन सा चित्र, ये जिरोती पर। तो किस बना, किस समय बनाया जाता है, तो हरियाली अमावस्या आती है, हरियाली अमावस्या पर ये चित्र बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार से देखिए इसमें ये चित्र आपको दिखाया जा रहा है, इस प्रकार से ये चित्र बनाते हैं वो लोग, ठीक है। इसके बाद फिर अगला आता है पगलिया। तो पगलिया ये कहाँ की चित्रकला है, ये निमाड़ की चित्रकला है फ्रेंड्स, इसको याद रखना। किस अवसर पर यह बनाया जाता है, तो जब बच्चे का जन्म होता है तो बच्चे के जन्म के शुभ अवसर पर शुभ संदेश का रेखांकन किया जाता है, मतलब इसमें पैर बनाए जाते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर ये जो आपको चित्र दिखाया जा रहा है इसमें से छोटे छोटे पैर बनाए जाते हैं बच्चे के जन्म के शुभ अवसर पर, तो इसको ध्यान रखना, जिसको कहा जाता है पगलिया। इसके बाद फिर अगला जाता है खोपड़ी पूजन। अब खोपड़ी पूजन में क्या होता है फ्रेंड्स, तो इसमें खोपड़ी की पूजा की जाती है, इसलिए इसको खोपड़ी पूजन कहते हैं। और कहाँ पर इसका पूजन होता है, तो निमाड़ क्षेत्र में इसका पूजन होता है। तो इसको ध्यान रखना आप लोग कि देव प्रबोधनी एकादशी पर खोपड़ी की पूजा की जाती है, तो वो लोग ऐसे खोपड़ी के चित्र बनाते हैं और फिर उसकी पूजा करते हैं, जिसे कहा जाता है खोपड़ी पूजन। तो ये कहाँ पर होता है फ्रेंड्स, तो ये निमाड़ में होता है, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें आदिवासी लोक चित्रकला। अब आदिवासी लोक चित्रकला में पहले देखिए इसमें गोंडी चित्रकला। अब आदिवासी चित्रकला का मतलब क्या है, तो हमारे मध्य प्रदेश में जो जनजातियां हैं उन्हें आदिवासी कहा जाता है। तो इन आदिवासियों में पहले जनजाति का नाम है गोंड। तो गोंड जनजाति के द्वारा जब चित्र बनाया जाता है तो उसे कहा जाता है गोंडी चित्रकला। तो गोंडी चित्रकला ये हमारे मध्य प्रदेश में किधर इसका प्रचलन है, तो मध्य प्रदेश में जो नर्मदा घाटी क्षेत्र है, नर्मदा घाटी क्षेत्र में गोंड जनजाति निवास करती है। ठीक है, तो नर्मदा नदी घाटी के आसपास का जो क्षेत्र है वहां पर यह गोंड जनजाति निवास करती है और वहां पर ये जनजातियां विभिन्न प्रकार के चित्र बनाती हैं। तो इसमें ध्यान रखना, तो गोंड जनजाति घर की दीवारों पर कुछ जीव जंतु के चित्र बनाते हैं और कुछ प्रकृति का चित्र बनाते हैं, तो इसको ध्यान रखना। और इस जनजाति के लोग ही अपने शरीर पर गोदना गुदवाते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर जो फोटो आपको दिखाई जा रही है, तो ये फोटो में देखिए कि कुछ बैलगाड़ी है, कुछ आइंस्टाइन मनुष्य भी हैं, कुछ पेड़ पौधे भी हैं, इसके बाद में फिर ऐसे कुछ अलग अलग पक्षी भी हैं। तो ऐसे जीव जंतु के प्रकृति के चित्र ये लोग बनाते हैं अपनी दीवारों पर। और यही गोंड जनजाति अपने शरीर पर गोदना गुदवाती है। गोदना गुदवाने का मतलब आज वर्तमान में उसका आधुनिक रूप है टैटू। ठीक है, पुराने समय में ये लोग अपने शरीर पर ऐसे जगह जगह सब गोदना गुदवाते थे, कुछ लोग सिर पर गोदना गुदवाते थे। ठीक है, तो ये गोंड जनजाति ये गोदना गुदवाती है, इसको ध्यान रखना। इसके बाद में इस चित्रकला के, गोंडी चित्रकला के कुछ चित्रकार हैं। तो कौन कौन से हैं चित्रकार, जिसमें पहला नाम है नर्मदा सिंह का, दूसरा नाम है सुमेर सिंह, तीसरा है जनगण मन सिंह और चौथा नाम है आनंद सिंह। ये इस गोंडी चित्रकला के प्रसिद्ध चित्रकार हैं, इनके नाम आप याद रखना। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि गोंडी चित्रकला के चित्रकार के नाम बताइए। ठीक है, तो इनके नाम आपको याद रखना है। इसके बाद फिर अगला आ जाता है बैगा चित्रकला। अब बैगा चित्रकला मतलब बैगा जनजाति के द्वारा कुछ चित्र बनाए जाते हैं जिसे हम बैगा चित्रकला कहते हैं। तो मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ पर ये चित्र बनाए जाते हैं फ्रेंड, तो इसमें आपको ध्यान रखना है मंडला और डिंडोरी जिले में ये चित्रकारी की जाती है या ये चित्र बनाए जाते हैं। इसमें आपको ध्यान रखना है कि जनजाति घर की दीवारों पर पशु, पक्षी, फूल, पेड़, पत्ती, नदी, पहाड़, इसके बाद में आदि के चित्र बनाते हैं और देवी देवताओं के चित्र भी बनाते हैं ये लोग। अब इसमें देखिए यहाँ पर इसमें नदी के, पहाड़ के, पर्वत के ऐसे विभिन्न प्रकार के चित्र ये लोग बनाते हैं, तो इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर इसमें चित्रकारी इस कौन कौन लोग करते हैं, तो इसमें कुछ मुख्य चित्रकार हैं यहाँ के, जिसमें नाम है हरि सिंह और जयलाल भराबी, ये वहाँ के प्रसिद्ध चित्रकार हैं। इसके बाद में एक और महिला आती है यहाँ पर जो चित्रकारी करती है, तो उसका नाम है जोधैया बाई। तो जोधैया बाई भी ये बैगा चित्रकला की प्रसिद्ध चित्रकार हैं, आप इसको याद रखना।
इसके बाद फिर अगला जाता है पिथौरा शैली। और जो पिथौरा चित्रकला है या पिथौरा शैली है ये बहुत ही फेमस है और बार बार आपसे एग्जाम में पूछा जाता है इससे क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पर पिथौरा चित्रकला में तो ये मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र में ये चित्रकला अधिक प्रसिद्ध है, तो ध्यान रखना ये झाबुआ जिले की चित्रकला है। तो झाबुआ कहाँ पर आता है? मालवा में। तो झाबुआ में यह चित्रकारी की जाती है या यह चित्रकला बहुत ही प्रसिद्ध है, इसको ध्यान रखना। किस अवसर पर या कब यह चित्र बनाते हैं इसको ध्यान रखना। तो इसमें किसका किसका चित्र बनाया जाता है फ्रेंड्स? तो इसमें घोड़े का चित्र बनाया जाता है, इसको ध्यान रखना। और यह चित्रकला मूलतः राजस्थान की है और राजस्थान से लगा हुआ हमारा मध्य प्रदेश है, उन क्षेत्रों में ये चित्रकारी की जाती है या यह चित्रकला बनाई जाती है, इसको ध्यान रखना। तो इसलिए राजस्थान की काजल रानी की कथा इसी पूरे चित्रों पर चित्रित होती है, तो इसको ध्यान रखना फ्रेंड्स। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो पिथौरा चित्र है ये कहाँ का है? मूलतः राजस्थान का, और हमारे मध्य प्रदेश में राजस्थान से लगे हुए जो जिले हैं वहां पर ये चित्रकारी की जाती है, इसको ध्यान रखना। तो ये जो चित्र आपको दिखाया जा रहा है देखिए ये पूरा पिथौरा चित्रकला है, ये इस प्रकार से ये इसमें घोड़े का चित्र है। और इसमें किसकी कहानी होती है ये चित्र में, तो इसमें काजल रानी की कहानी चित्रित होती है, ये पूरी पिथौरा चित्रकला से, इसको ध्यान रखना। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन इससे पूछ सकता है। इसके बाद में ये जो पिथौरा चित्रकला होती है तो इसमें जो लोग चित्रकारी करते हैं या जो लोग चित्र बनाते हैं उनको लिखिंद्रा कहा जाता है, ठीक है। और यही लिखिंद्रा के परिवार के लोग पीढ़ी दर पीढ़ी ये चित्रकारी कर रहे हैं, जिसको हम पिथौरा चित्रकला कहते हैं, इसको ध्यान रखना। अभी वर्तमान में एक इसके प्रसिद्ध चित्रकार है जिसका नाम है श्री पेमा फत्या, इनका नाम आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला जाता है भीली चित्रकला। अब भीली चित्रकला सीधी सी बात है, तो जहां पर भील जनजाति निवास करती है वहां पर ये भीली चित्रकला होती है। तो मध्य प्रदेश में भील जनजाति हमारे मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र में निवास करती है। तो इसमें जिलों के नाम में जैसे धार, रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, इन जिलों में भील जनजाति निवास करती है, तो इसको ध्यान रखना। तो मध्य प्रदेश का जो पश्चिमी क्षेत्र है, पश्चिमी क्षेत्र में यह जनजाति निवास करती है। तो इसमें कौन कौन से चित्र बनाते हैं ये जनजाति के लोग? तो इसमें भील जनजाति के द्वारा पशु, पक्षी, नदी, पहाड़, जंगल और वृक्ष के चित्र बनाते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए ये जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है इस प्रकार से चित्र इसमें ये बनाते हैं लोग, ठीक है। इसमें एक चित्रकार का नाम आपको ध्यान रखना है जिनका नाम है तेरू ताहेड़। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि भीली चित्रकला के चित्रकार का नाम बताइए, तो उसका नाम आपको ध्यान रखना है। क्या नाम है फ्रेंड्स? तेरू ताहेड़।
इसके बाद फिर चलिए अगला देखिए, इसमें मध्य प्रदेश में शिल्पकला। अब शिल्पकला का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? तो हमारे मध्य प्रदेश में कहीं पर लकड़ी से, तो कहीं पर पत्थर से, तो कहीं पर मिट्टी से, तो कहीं पर कपड़े से विभिन्न प्रकार की चीज़ें बनाई जाती हैं, उसको हम कहते हैं शिल्पकला। इससे क्या-क्या बनाया जाता है? तो इससे मूर्तियां बनाई जाती हैं, लकड़ी के कुछ सामान बनाए जाते हैं, कुछ खिलौने बनाए जाते हैं। तो अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग चित्र, अलग-अलग चीज़ें बनाई जाती है, जिसे हम कहते हैं शिल्पकला। तो मध्य प्रदेश में आप देखिए यहाँ पर जैसे कुछ लोग हैं, जैसे ये बैलगाड़ी बनाते हैं, कुछ गुड़िया बनाते हैं, कुछ लोग ऐसे मिट्टी के ये मूर्तियाँ बनाते हैं, कुछ ऐसी आकृतियाँ बनाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मध्य प्रदेश में विभिन्न स्थानों पर या विभिन्न क्षेत्रों में अलग-अलग ये चीज़ें बनाई जाती हैं, जिसमें हम मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड, बघेलखंड और निमाड़ क्षेत्र हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए आगे मध्य प्रदेश में शिल्पकलाएं विभिन्न प्रकार की होती हैं। तो कौन कौन सी शिल्पकला होती है फ्रेंड्स? तो इसमें देखिए पहला जैसे छिपा शिल्पकला, दूसरा ये काष्ठ शिल्पकला, तीसरा प्रस्तर, फिर लाख, गुड़िया, पत्ता, धातु, मिट्टी, हथकरघा, ये सब अलग अलग शिल्पकलाएं हमारे मध्य प्रदेश में प्रचलित हैं। तो इसमें स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मध्य प्रदेश में छिपा शिल्पकला। तो अब एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स कि मध्य प्रदेश में जो छिपा शिल्पकला है ये किस क्षेत्र की शिल्पकला है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश में मालवा क्षेत्र की शिल्पकला है फ्रेंड्स। और मध्य प्रदेश में किस जिले में इसका प्रचलन अधिक है? तो मध्य प्रदेश में भेरूगढ़, और भेरूगढ़ किस जिले में आता है? उज्जैन में। तो उज्जैन में आता है भेरूगढ़, इसको ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, तो यहाँ की जो छिपा शिल्प है ये पूरे भारत में फेमस है, पूरे भारत में प्रसिद्ध है। इस पर क्या, इससे क्या होता है, तो कपड़ों पर विभिन्न रंगों की सहायता से इसे बनाया जाता है। तो जो छिपा शिल्प कला होती है वो इस प्रकार की होती है। ये देखिए इसमें, तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए छिपा शिल्पकला हमारे मध्य प्रदेश में कहाँ की है? तो ये उज्जैन की है, याद रखना। इसके बाद फिर दूसरा आता है खरात या काष्ठ शिल्पकला। तो इसमें क्या होता है, तो इसमें लकड़ी से कुछ सामान बनाए जाते हैं। तो काष्ठ का मतलब क्या होता है? लकड़ी। तो लकड़ी से जो सामान बनाए जाते हैं उसको कहा जाता है काष्ठ शिल्पकला। और इसी का दूसरा नाम क्या है? तो इसी का दूसरा नाम है खरात। तो मध्य प्रदेश में इसका क्षेत्र कौन सा है? तो बुदनी, श्योपुर और रीवा, ठीक है। तो ये इसके क्षेत्र होते हैं जहां पर ये काष्ठ शिल्पकला का प्रचलन अधिक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो चित्र आपको दिखाया जा रहा है, तो ये चित्र इसमें सब लकड़ी से बने हुए हैं, ठीक है, लकड़ी से सब सामान बने हुए हैं, तो इनको ध्यान रखिएगा।
इसमें कौन कौन सी लकड़ी का उपयोग करते हैं, कौन कौन सी चीज़ों का उपयोग करते हैं बनाने में इन सामान को, तो इसमें खैर, सरई, सफेदा, शीशम आदि लकड़ियों की सहायता से इसमें खिलौने बनाए जाते हैं और सजावट की सामग्री भी इससे बनाई जाती है। इसमें गोंद का उपयोग करते हैं ये लोग। इसके बाद फिर जिंक पाउडर और विभिन्न रंगों का उपयोग करते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछेगा, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो खराद शिल्पकला है ये किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है या किस क्षेत्र में इसका प्रचलन अधिक है, तो इसको याद रखना आप लोग। इसके बाद फिर इससे क्या बनाया जाता है, तो इससे लकड़ी के सामान बनाए जाते हैं, खिलौने बनाए जाते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद फिर अगला आता है प्रस्तर शिल्पकला। अब प्रस्तर का मतलब होता है फ्रेंड्स पत्थर। तो पत्थर से जो चीजें बनाई जाती है या जो सामान बनाए जाते हैं, मूर्तियां बनाई जाती हैं, उसे हम कहते हैं प्रस्तर शिल्पकला। तो आप इसमें देखिए फोटो में यहाँ पर पत्थर से कुछ बने हुए आपको चीजें दिख रही हैं यहाँ पर, ठीक है, कुछ मूर्तियां दिखती हैं। तो आपने कई जगह देखा हो जैसे मंदिरों में या इसके अलावा कई स्थानों पर तो विभिन्न प्रकार की मूर्तियां बनाई जाती है पत्थरों से, ठीक है, कई प्रकार के पत्थर भी होते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रस्तर शिल्पकला हमारे मध्य प्रदेश में इसका प्रचलन कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में मंदसौर और रतलाम में पत्थरों से बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, मूर्तियां बनाई जाती हैं, इसको ध्यान रखना। तो पत्थरों पर विभिन्न प्रकार की कलाकृतियां उकेरी जाती हैं या निर्मित की जाती है, जिसे हम प्रस्तर शिल्पकला कहते हैं, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर दूसरी आती है मिट्टी शिल्पकला या इसी को टेराकोटा के नाम से भी जाना जाता है। अब ये मध्य प्रदेश में किस जिले में इसका प्रचलन अधिक है, तो मध्य प्रदेश में नीमच, मंदसौर, मंडला, बैतूल और झाबुआ ये जिले हैं जहां पर मिट्टी के सामान बहुत सारे बनाए जाते हैं, इसको ध्यान रखना। अब मिट्टी से क्या-क्या सामान बनाए जाते हैं फ्रेंड्स, तो आपने देखा होगा जैसे मटका तो बनता ही है, सभी लोग जानते ही हैं। इसके बाद बहुत सारे मिट्टी के खिलौने भी बनाए जाते हैं, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना। तो मिट्टी के खिलौने, मिट्टी की मूर्तियां आदि इससे बनाया जाता है, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर एक कला है जिसका नाम आपको ध्यान रखना है, मोलेला कला। तो ये मोलेला कला मूलतः कहाँ की है, ये राजस्थान की है और राजस्थान से लगे हुए हमारे मध्य प्रदेश के कुछ जिले हैं जहां पर ये कला का अधिक प्रचलन है। तो मध्य प्रदेश में नीमच और मंदसौर जिले ऐसे जिले हैं जहां पर ये मोलेला कला का प्रचलन है, इसको ध्यान रखना। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए जो मोलेला कला है, ये मोलेला कला मध्य प्रदेश में किस जिले में इसका प्रचलन अधिक है, तो ये नीमच और मंदसौर दो जिले का नाम आपको ध्यान रखना है। या यूं पूछ सकता है कि मोलेला कला ये किस प्रकार की शिल्प कला से संबंधित है, तो आपको याद रखना है जो हमारी मिट्टी शिल्प कला होती है या टेराकोटा होता है, इससे संबंधित है ये, ठीक है, इसको ध्यान रखना।
तो आप इसमें देखिए, यहाँ पर ये चित्र आपको दिखाया जा रहा है, ये देखिए इसमें तो मिट्टी से बहुत सारी ऐसी चीजें बनाई जाती है, सामान बनाए जाते हैं, खिलौने बनाए जाते हैं, ठीक है, इसको कहा जाता है मुलेला कला। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें गुड़िया शिल्प कला। अब ये गुड़िया शिल्प हमारे मध्य प्रदेश में कहाँ पर इसका प्रचलन है अधिक, तो ग्वालियर में और झाबुआ में। गुड़िया शिल्प का मतलब क्या फ्रेंड्स, तो इसमें गुड़िया बनाई जाती है, इसलिए इसको गुड़िया शिल्प कहा जाता है। तो मध्य प्रदेश में ग्वालियर में और झाबुआ में गुड़िया अधिक बनाई जाती है, जिसे गुड़िया शिल्प कहते हैं। तो इसमें पुरानी रंगीन चिंदियों और कागज के टुकड़ों से गुड़िया बनाई जाती है। तो यहाँ पर देखिए इसमें ये लोग कुछ यहाँ पर गुड़िया बना रहे हैं, ठीक है, कुछ ऐसे बैलगाड़ी बना लेते हैं। इसके बाद फिर इधर यहाँ पर जो चित्र दिख रहा है आपको, ये इसमें से गुड़िया बनाते हैं लोग। तो कागज से बनाते हैं और कपड़े से बनाते हैं और इसको सजाया जाता है और फिर इसको मार्केट में बेचा जाता है, जिससे इन लोगों को आय प्राप्त होती है। इसके बाद फिर अगला है लाख शिल्पकला। अभी लाख शिल्पकला क्या है फ्रेंड्स, तो लाख शिल्पकला में लाख से बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, जैसे चूड़ियां बनाई जाती है, इसके बाद श्रृंगार प्रसाधन के सामान बनाए जाते हैं, कॉस्मेटिक्स में इसका यूज होता है, ठीक है। और लाख कहाँ से प्राप्त होती है, लाख हमको पेड़ से प्राप्त होती है। और मध्य प्रदेश में लाख का सरकारी कारखाना उमरिया जिले में है, मध्य प्रदेश में, ध्यान रखना। तो लाख शिल्पकला ये हमारे मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ पर इसका प्रचलन है, तो मध्य प्रदेश में उज्जैन, इंदौर, महेश्वर, मंदसौर और रतलाम जिलों में लाख से बहुत सारी चीजें बनाई जाती है। तो विशेषकर इसमें चूड़ी बनाते हैं और इसके बाद कॉस्मेटिक्स में इसका यूज होता है, इसको ध्यान रखना। इसके बाद इसमें देखिए कि जो वृक्ष के गोंदिया रस से लाख बनाई जाती है, तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि लाख किससे बनाई जाती है, तो वृक्ष का गोंदिया रस होता है, उससे लाख बनाते हैं, इसको ध्यान रखना। और लाख से कई वस्तुएं बनाई जाती है, जैसे चीजें बनाई, जैसे ये चूड़े बनाना या चूड़ियां बनाना, जो आप यहाँ पर चित्र में देख रहे हैं। तो इस प्रकार से ये चूड़ियां बनाई जाती हैं, किससे, लाख से, तो इनको ध्यान रखना। और इनसे खिलौने बनाए जाते हैं। इसके बाद फिर श्रृंगार पेटी बनाई जाती है, श्रृंगार प्रसाधन में इसका उपयोग होता है, ठीक है। इसके बाद फिर अगला आता है हथकरघा शिल्प। अभी हथकरघा शिल्प का मतलब क्या है फ्रेंड्स, तो हथकरघा शिल्प का मतलब होता है कि हमारे मध्य प्रदेश में हथकरघा से कपड़े बनाए जाते हैं, जिसे कहा जाता है हथकरघा शिल्प, ठीक है, हैंडलूम इसको कहा जाता है। अब मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ पर हथकरघा से कपड़े बनाए जाते हैं, तो इसमें धार, चंदेरी, ठीक है, चंदेरी किस जिले में आता है, ये अशोकनगर में आता है। और इसके बाद महेश्वर, ये खरगोन जिले में आता है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि धार जिले के तांबा धातु की जरी वाले बाघ प्रिंट बहुत फेमस है, इसको याद रखना। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि तांबे धातु की जरी वाले बाघ प्रिंट कहाँ के प्रसिद्ध है? तो धार के हैं, बहुत ज़्यादा फेमस है ये। और इसके बाद में हमारे मध्य प्रदेश में चंदेरी में और महेश्वर में ये साड़ियाँ बनाई जाती हैं, तो चंदेरी की साड़ियाँ प्रसिद्ध हैं। इसके बाद महेश्वर की साड़ी प्रसिद्ध है, तो महेश्वर की साड़ी प्रसिद्ध है तो उसको कहा जाता है महेश्वरी साड़ी। चंदेरी की साड़ी प्रसिद्ध है तो उसको चंदेरी साड़ियाँ कहा जाता है। तो ये सब हथकरघा शिल्प से ही बनती है, इसको ध्यान रखना, ये हथकरघा शिल्प के अंतर्गत ही आता है। इसके बाद फिर तो यहाँ पर आप जो फोटो देख रहे हैं देखिए, तो इसमें हथकरघा में इस प्रकार से सब ये कपड़े बनाते हैं, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर अगली है धातु शिल्पकला। अब धातु शिल्पकला में क्या होगा, तो इसमें धातु से कुछ चीजें बनाई जाती हैं, जैसे कुछ खिलौने बनाए जाते हैं, कुछ बर्तन बनाए जाते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए मध्य प्रदेश में दतिया जिले में और टीकमगढ़ जिले में धातु से बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, इसको याद रखना। मध्य प्रदेश में सतना के उचेहरा कस्बे में कांसे से बटलोही एक बर्तन होता है, यह बर्तन इससे बनाया जाता है। और बेल मेटल मूर्तियां ये हमारे मध्य प्रदेश के दतिया जिले में और टीकमगढ़ जिले में बनाई जाती है, जो बहुत ही प्रसिद्ध है। तो आप यहाँ पर देखिए जो फोटो आप देख रहे हैं, ये फोटो में धातु से बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें बनाई गई है इसमें। देखो कुछ खिलौने बने हुए हैं, इसके बाद में कुछ बर्तन बने हुए हैं, ठीक है। तो इसको आप याद रखना। तो आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा, तो क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि मध्य प्रदेश में धातु शिल्प कला कहाँ पर प्रसिद्ध है, तो इसमें याद रखना दतिया, टीकमगढ़, ये जिले इसमें बहुत फेमस है, ठीक है, धातु की चीज़ों बनाने में। इसके बाद फिर अगला है पत्ता शिल्पकला। अब पत्ता शिल्पकला में क्या होगा फ्रेंड्स, तो पत्ता शिल्पकला में इसमें पत्ते से कुछ चीजें बनाई जाती हैं, जिसे कहा जाता है पत्ता शिल्पकला, ठीक है। तो इसमें देखिए पत्ते से कुछ चीजें बनाई जाती है, तो मध्य प्रदेश में जो जनजाति क्षेत्र होते हैं, जनजाति क्षेत्रों में पत्ते से बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं, जैसे पत्ते से पत्तल बनाना, दोना बनाना, इसके बाद फिर झाड़ू बनाना, ये सारी चीजें इनसे बनाई जाती हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में पत्ते का प्रयोग कर प्रमुखतः झाड़ू और खिलौने इससे बनाए जाते हैं। तो ये कहाँ पर बनाते हैं, तो हमारे मध्य प्रदेश में जहाँ जहाँ पर जनजातियाँ होती है वहाँ पर ये बनाए जाते हैं। तो जनजातियों के लिए एक प्रकार से आय का स्रोत होता है। तो देखिए इसमें जैसे झाड़ू बनी हुई है, ये पत्ते से बनती है, है ना, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर अगला आता है अन्य शिल्पकला। तो अन्य शिल्पकला में कंघी शिल्पकला। अब कंघी शिल्पकला इसका क्षेत्र कौन सा है मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश में उज्जैन, रतलाम और नीमच, ये कंघी शिल्पकला में बहुत ही फेमस है, इसे याद रखना। मध्य प्रदेश में कंघी बनाने का श्रेय ये बंजारा जनजाति को दिया जाता है फ्रेंड्स, इसको याद रखना। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कंघी बनाने का श्रेय किसे दिया जाता है, तो ये बंजारा जनजाति होती है, उसे कंघी बनाने का श्रेय दिया जाता है, इसको याद रखना, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ चुका है। तो इस प्रकार आप देखिए जो चित्र आपको दिखाया जा रहा है, ये चित्र है कंघी का, ठीक है।
तो कंघियों में कढ़ाई किया जाता है। इसके बाद में सुंदर काम के साथ उसमें रत्नों की जड़ाई की जाती है। इसके बाद फिर मीनाकारी का कार्य किया जाता है और फिर ये लोग इसे बेचते हैं जिन्हें आय प्राप्त होती है। इन्हीं को बेचकर उनको आय प्राप्त होती है जिनसे उनका जीवन चलता है। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें कठपुतली शिल्प जो बहुत ही फेमस है फ्रेंड्स। एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कठपुतली शिल्पकला हमारे मध्य प्रदेश में किधर है। तो कठपुतली शिल्पकला हमारे मध्य प्रदेश में राजस्थान से जो लगे हुए जिले हैं वहाँ पर इसका प्रचलन अधिक है और मूलतः कठपुतली ये राजस्थान का है और राजस्थान से हमारे मध्य प्रदेश में भी ये शिल्पकला का प्रचलन हुआ है। तो मध्य प्रदेश में राजस्थान से लगा हुआ मध्य प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र में मतलब हमारे जो पश्चिमी जिले हैं जिसमें धार, झाबुआ, अलीराजपुर, रतलाम ये जिले लगे हुए हैं, तो वहां पर अपन देखते हैं कि ये इसका प्रचलन अधिक है। तो इसमें क्या होता है, तो कठपुतली के माध्यम से मानवीय विचारों को अभिव्यक्त किया जाता है कठपुतली के माध्यम से। अब कठपुतली के कुछ प्रसिद्ध खेल होते हैं, तो सॉरी कठपुतली के कुछ पात्र होते हैं। तो कठपुत कठपुतली के पात्र कौन कौन से हैं, तो इसमें अनारकली, अकबर, बीरबल, इसके बाद फिर घुड़सवार, सांप और जोगी, ये इसमें प्रसिद्ध पात्र होते हैं। तो इसमें क्या होता है, पहले तो ऐसे पुतले बनाए जाते हैं, कठपुतली, कठ मतलब लकड़ी के और पुतले मतलब पुतले से बनाए जाते हैं और उनमें धागे बांधे जाते हैं, ठीक है। तो ये लोग धागों को पीछे से विभिन्न तरीके से उसको हिलाते हैं तो अपने को लगता है कि ये नाच रहे हैं, ठीक है। तो ये शिल्पकला हमारे मध्य प्रदेश में, हमारे पश्चिमी मध्य प्रदेश में बहुत प्रसिद्ध है, इसको याद रखना फ्रेंड्स, एग्जाम में से क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। इसके बाद फिर शिल्पकला से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आपको याद रखना है। तो पहला फैक्ट है इसमें कि भीलों द्वारा जो बनाई जाने वाली दरी है जिसका नाम है पंजा दरी, ये बहुत फेमस है। अब दरी का मतलब तो आप जानते हैं फ्रेंड्स, दरी जो हम बिछाते हैं और उस पर बैठते हैं। तो यहाँ पर ये भील जनजाति के द्वारा जो दरी बनाई जाती है उसका नाम है पंजा दरी, जो हमारे मध्य प्रदेश में बहुत फेमस है, इसको याद रखना। इसके बाद फिर भील जनजाति का जो नंदना प्रिंट है यह भी बहुत फेमस है, इसको ध्यान रखना। इसके बाद फिर मंदसौर की एक ज्यामितीय आकृति वाली ये दरी बहुत ही फेमस है, इसको याद रखना। फिर इसके बाद में कारी, ये कारी कहाँ पर आता है, तो टीकमगढ़ जिले में आता है कारी। तो कारी नामक एक जगह है और यह टीकमगढ़ जिले में आता है, इसको याद रखना। तो यहाँ पर एक बहुरंगी संगमरमर की वस्तुएं बनाई जाती है जो बहुत ही फेमस है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि टीकमगढ़ का कारी किस लिए प्रसिद्ध है, तो ये संगमरमर की वस्तुएं बनाते हैं रंगीन कलर की जो बहुत फेमस है।
इसके बाद फिर भोपाल, उज्जैन, रतलाम और ग्वालियर में कागज की लुगदी से देवताओं, पक्षियों, इनकी आकृतियां बनाई जाती है फ्रेंड्स। तो इसको याद रखना, एग्जाम में आपसे कई बार क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर हमारा ये शिल्पकला और चित्रकला का टॉपिक समाप्त हो जाता है। आगामी परीक्षाओं में निश्चित सफलता के लिए देखते रहिए हमारे कल्याणी आईएएस अकेडमी के सभी वीडियो। Thanks for watching.